आपका मेरे यूट्यूब चैनल ग्यान गंगा पे आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे एक्सल से वाटसप मैसिज कैसे करते हैं बल्क में तो आएए चलते हैं अपनी एक्सल शीट पे दोस्तों एक्सल सीट में आने के बाद स्टार्टिंग में आपको एक नंबर के लिष्ट बना लेनी है सेकेंड जिस जिसको आपको मैसिज सेंड करना है उनकी लिष्ट वो आलरेड़ी मैंने यहाँ पे बना रखी है अब suppose करो मेरे को यहाँ पे कुछ due amount का मैसिज करना है अपने customer को तो वो मैं कैसे करूँगा excel के थूँ equal मैंने यहाँ पे लगाया उसके बाद double inverted comma मैं यहाँ लिख देता हूँ high inverted comma then press end and उसके बाद आपको यहाँ पे party का नाम यहाँ पे select कर लेना है और फिर inverted comma, inverted comma के बाद यहाँ पे आपको comma press करना है comma press करने के बाद आपको जो due amount है वो यहाँ पे select करना रहेगा inverted comma then end sign उसके बाद due amount वाला column हम यहाँ पे select करेंगे select करने के बाद again आपको end यहाँ पे enter करना है और फिर आपको यहाँ पे inverted comma, inverted comma के बाद यहाँ पे आपको अपनी narration type करनी है जो आपको customer को भेजनी है inverted comma again type करना है and then press enter यह देखिए यहाँ पे अब इसको हम नीचे drop down कर देंगे narration थी वो properly यहाँ पे बन गई है space नहीं दिखाया है इसमें space हम दोबारा यहाँ पे space भी enter कर देते हैं अपने formula के अंदर यह देखिए अब दोबारा मैं इसको नीचे तक drag कर देता हूँ अब देखिए मेरा जो party का name था और उनका जो due amount था उनके according यहाँ पे narration type हो गई है automatic अब दोबारा मैं यहाँ पे formula लगाता हूँ whatsapp के लिए whatsapp के लिए यहाँ पे हम सबसे पहले hyperlink create करेंगे hyperlink का formula लगाएंगे hyper then press tab उसके बाद आपको यहाँ पे bracket start करनी है bracket start करने के बाद आपको यहाँ पे type करना है inverted comma https column forward slash again forward slash web.whatsapp.com उसके बाद फिर again forward slash then send send उसके बाद interrogative marks question mark phone उसके बाद equal type करना है inverted comma and sign अब आपको जिस number पे हमें whatsapp करना है वो number यहाँ पे select कर लेंगे मैं यहाँ पे contact select कर लेता हूँ contact select करने के बाद again and sign and inverted comma और फिर again inverted comma यहाँ पे हमें लिखना है send message यहाँ पे again inverted comma bracket close and then press enter यह देखें दोस्तों यहाँ पे send message का hyperlink बन गया है इसको हम देखिए हम दुबरा से एक बार इसको बोथ review कर लेते हैं इक्वल hyperlink यहाँ पे आपको इनवर्टेड कोमा mention करना है formula में और देन आपको press enter कर देना है press enter करने के बाद हमारे सामने यह hyperlink बन गया है अब suppose करो मेरे को यहाँ dd enterprise को message करना है उसके due amount के लिए तो मैं simple यहाँ इस link पे click करूँगा click करने के बाद मैं यहाँ chrome पे redirect हो जाऊँगा chrome के बाद auto whatsapp पे redirect होँगा और देखिए यहाँ पे जो मेरा message था वो already यहाँ type हो गया है और मैं यहाँ पे send कर देता हूँ यह देखिए जो dd enterprise का मेरा message था वो यहाँ पे already sent हो गया है दोस्तो अब इसी तरह हम इस पूरी list को नीचे तक drop down कर देंगे और जिस जिसको भी हमें message भेजना है उस पे one by one क्लिक करके message हम यहाँ पे भेज सकते हैं दोस्तो इसमें आपको customer या जो जिसको भी आप message भेज रहे हो उनका contact number save करने की भी need नहीं है दोस्तो तो यह video आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो video को like, share and subscribe करें दोस्तो Thank you